आज पोहे से हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता, बड़ी ही झटपट ये बनकर तैयार हो जाता है। काफ़ी सॉफ्ट और स्पंजी डोसा बनकर तैयार होता है। आलू का मसाला भी हम इसके साथ में बनाएंगे। तो चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले यहाँ पर हम ले रहे हैं poha. एक कप मैंने poha लिया है, एक ही कप लीजिए जिससे आप सारी चीज़ें नाप सके। poha को दो तीन बार अच्छे से धो लेंगे क्योंकि इसमें काफ़ी डस्ट होता है तो वो हम निकाल देंगे। poha जैसे ही धुल जाएगा उसके बाद में इसमें डाल देंगे एक कप सूजी, सेम कप के नाप के हिसाब से एक कप सूजी, एक कप दही सेम कप के नाप के हिसाब से, एक कप पानी सेम कप के नाप के हिसाब से और एक चम्मच नमक। ये चम्मच है, हाँ, कप नहीं है, ध्यान रखिएगा। सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे बहुत ही बढ़िया तरीके से। ये गर्मी बहुत है, बेचारे प्यासे हैं तो पानी को ये पी जाएंगे। तो 10 मिनट के लिए इसे हम ऐसे ही छोड़ देते हैं, तब तक आलू का मसाला बनाते हैं। दो से तीन चम्मच तेल डाला है। तेल गर्म होने पर एक चम्मच राई डालेंगे, तीन कटी हुई हरी मिर्चें, एक हम यहाँ पर प्याज डाल देंगे। प्याज को ब्राउन नहीं करना है, एक मिनट के लिए लगातार चलाते रहेंगे। प्याज जो है वो थोड़ा-थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा, बस हमें इसे इतना ही पकाना है। जैसे ही ये हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे आलू। बॉयल और मैश किए हुए आलू हैं, तीन आलू हैं मीडियम साइज़ के। हाथों से मैश कीजिएगा, कद्दूकस मत कीजिएगा। अब इसमें मसाले भी डाल देंगे, तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच सांबर मसाला पाउडर। बहुत बढ़िया स्वाद आता है इससे, तो इसलिए इसे मिस मत कीजिएगा। लगातार इसे चलाते हुए दो मिनट के लिए हम और पकाएंगे ताकि आलू जो है उसकी भी बढ़िया भुनाई हो जाए। इसके बाद में मैं इसमें शिमला मिर्ची डाल रही हूँ, तो आधी शिमला मिर्ची है और साथ ही हम नमक भी डाल देंगे। सारी चीज़ों को दोबारा मिक्स करते हुए एक से दो मिनट के लिए और हम बढ़िया तरीके से भून लेंगे। शिमला मिर्ची पहले इसलिए नहीं डाली ताकि उसका जो क्रंच है वो बना रहे। जैसे ही ये भुन जाएगा, बढ़िया पक जाएगा, हम इसमें डाल देंगे धनिया और एक बार और हम इसे मिक्स कर देंगे। फिलिंग हमारी बनकर तैयार है। गैस को बंद कर देंगे और इस मसाले को हम साइड में रख देंगे। वहाँ जो बैटर है हमारा वो भी पानी पी चुका होगा, इसे भी देख लेते हैं। यहाँ पर ये देखिए काफ़ी हद तक ये फूल गया है, सूजी फूल गई है। तो अब हम इसे क्या करेंगे, डाल देंगे ब्लेंडिंग जार में, क्योंकि हमें इसे पीस लेना है। तो इसे डाल देते हैं और इसके साथ साथ ही मैं इसमें बहुत ही थोड़ा सा लगभग वन फोर्थ कप पानी और डाल रही हूँ ताकि पीसने में आसानी हो। हमें इसका एकदम स्मूथ बैटर बनाना है। तो बैटर जो है वो देखिए मैंने बोल में डाल दिया, लेकिन मैं आधा बैटर ही ले रही हूँ, बाकी का आधा मैं फ्रिज में रख रही हूँ, नेक्स्ट डे के लिए काम आ जाएगा, एक दिन के लिए आप इसे रख सकते हैं। आधे बैटर में मैंने यहाँ पर डाल दिया है इनो, आप चाहें तो बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। पूरा एक सैशे डाला है मैंने।
इनो को एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है, मिक्स कर देंगे और ये देखिए कैसे फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का जो बैटर है वो बनकर तैयार हो गया है। तवे को बहुत अच्छे से गर्म करेंगे। जब तवा गर्म हो जाएगा उसे मीडियम फ्लेम पर कर देंगे। एक बूंद मैंने तेल का डाला है और उसे इस तरीके से टिश्यू से हम फैला देंगे। एक करची बैटर का हम इसमें डालेंगे, फैलाने की ज़रूरत नहीं है, बैटर अपने आप फैल जाएगा। मीडियम फ्लेम पर ढक कर इसे पकाएंगे, ये बहुत अच्छा पकेगा, जाली बढ़िया बन जाएगी। दो मिनट के अंदर अंदर ये बनकर तैयार हो जाएगा। इसे पलटना नहीं है, बस इसी तरीके से हम इसे बाहर निकाल देंगे। एक और बनाकर बताती हूँ। फ्लेम मीडियम पर है, तेल को इस तरीके से एक बूंद तेल डालकर फैला देंगे टिश्यू पेपर से। एक करची बैटर का डालेंगे, ढकेंगे मीडियम फ्लेम पर। दो मिनट के अंदर अंदर ये बनकर तैयार हो जाएगा। और ये देखिए बढ़िया पोहे का डोसा, आलू का मसाला तैयार है। नारियल चटनी की रेसिपी पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं, वीडियोस में आपको मिल जाएगा। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट ये डोसा बना है। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।